कुछ तथाकथित विद्वान कहते हैं कि नीची जाति वाले को प्रवचन करने का अधिकार नहीं है। कृपया इसके संबंध में आप सत्य का निरूपण कर दे ताकि लोग भविष्य में किसी को भी भ्रमित नहीं कर सके। प्रणाम, दिनेश जैन। तथाकथित विद्वान कहते हैं, उसका उत्तर तो आपके पास में भी है, उत्तर की जरूरत कहाँ है? क्योंकि जब आप पूछते हैं कि तथाकथित विद्वान ये कहते हैं, इसका मतलब विद्वान नहीं कहते, क्योंकि जो विद्वान है उनके लिए तो क्या ऊंची जाति और क्या नीची जाति। जो ज्ञानवान है, विद्वान शब्द बना है, विद माने ज्ञान, जो ज्ञानवान है, जिसने ज्ञान को अनुभव किया है, उसने तो अपनी एक ही जाति जानी है। ज्ञान ही मेरी जाति है, चैतन्य ही मेरी जाति है, और इस जाति में ऊंचा और नीचा कुछ नहीं। यहां तो मति ज्ञान से लेकर kevalgyan तक, हीन पर्याय से उत्कृष्ट पर्याय तक, इन पर्यायों में भी जाति का भेद न करके ज्ञान मात्र कहा। अब बात रही नीची जाति और ऊंची जाति वाले। सबसे पहले तो नीची जाति वाले को प्रवचन करने का अधिकार नहीं है, ऐसा मानने वाले और कहने वाले को ही प्रवचन करने का अधिकार नहीं है, क्योंकि वे मिथ्या दृष्टि है, उनकी दृष्टि में अभी देह है, और जिसकी खुद की दृष्टि में देह है वो दूसरे को चैतन्य परमात्मा से क्या परिचय कराएंगे। जो खुद कीचड़ से ऊपर नहीं उठ सके वो दूसरे को रत्न क्या बताएंगे। जो अभी बूचड़ खाने से बाहर नहीं निकले उनके लिए सिद्धपुर की यात्रा बहुत दूर है। भ्रमित होने वाले ही भ्रमित होंगे। दिनेश जैन, तुम भ्रमित नहीं होगे, क्योंकि तुम्हारे भीतर में विवेक जगा है। तुम्हारे भीतर में मुझे इतना पक्का भरोसा है, कि तुम्हारे जैसा होनहार साधक, इतना पुरुषार्थी साधक, इतना मेहनती साधक और इतना विराट दृष्टि से वस्तु स्वरूप को समझने के लिए बेताब, इसकी समझ में ये अच्छी तरह से आ सकता है। प्रवचन करने का अधिकार नीची जाति वाले को नहीं है। पर्याय की दृष्टि से ज्ञान की ये जो पांच जाति कही है, पांच अवस्था कही है, मति ज्ञान से लेकर kevalgyan तक, असल में तो उन्हें अधिकार है प्रवचन देने का जिनकी जाति ऊंची है। इसलिए तो Divyadhwani, इसलिए तो चैतन्य की पुकार करने का सबसे पहला अधिकार है तीर्थंकर परमात्मा को। फिर बाद में अधिकार है गणधर देव को, फिर अधिकार है आचार्य उपाध्याय साधु को, और फिर अधिकार है प्रत्येक सम्यक दृष्टि ज्ञानी धर्मात्मा को। उसका कारण है कि ये जो प्रवचन है, ये जो वाणी है, इस वाणी को द्रव्य स्रोत कहते हैं। ये जिनेंद्र भगवान के वचन है, ये द्रव्य स्रोत है। और द्रव्य स्रोत किसे कहते हैं? जिनके भीतर में भाव स्रोत प्रकट हुआ है, उन्हें जब वाणी निकलती है, वह वाणी, वह प्रवचन द्रव्य स्रोत बन जाता है। इसलिए लोग तो यह भी कहते हैं, जैसे आपने पूछा, लोग तो यहां तक कहते हैं कि परम कृपालु देव का जो आत्मसिद्धि शास्त्र है उसे शास्त्र नहीं कहना चाहिए, क्योंकि वे तो गृहस्थ थे। जैसे कोई कहता है गृहस्थ को प्रवचन देने का अधिकार नहीं है, ऐसे ही कोई कहता है कि नीचे जाति वाले को प्रवचन देने का अधिकार नहीं है। मगर यह प्रवचन द्रव्य स्रोत है और द्रव्य स्रोत का अधिकार उन सभी को है जिनके भीतर में भाव स्रोत प्रकट हुआ है। यह आगम के वचन है। और नीची जाति वाले को प्रवचन देने का अधिकार नहीं है, नहीं दे सकते। नीची जाति वाले प्रवचन नहीं दे सकते, शास्त्र में लिखा है।
मगर आप परमात्माओं को मैं क्या कहूं? शास्त्र में हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, इन सबको जाति कहा ही नहीं है। शास्त्रों में जाति कही है, एकेंद्रिय जाति कही है, दो इंद्रिय जाति कही है, तीन इंद्रिय, चार इंद्रिय, पंचेंद्रिय ये जाति कही है। ये जो जाति के भेद है ना, मार्गणा स्थान के चौदह भेद है, उसमें जाति भी है। उन जातियों में ये हिंदू मुस्लिम नहीं है, ये वाल्मीकि और देवी पूजक नहीं है, ये ब्राह्मण और क्षत्रिय नहीं है, उनमें एकेंद्रिय है। वे प्रवचन नहीं दे सकते, उन्हें प्रवचन देने का अधिकार नहीं है। सीधी बात है, क्योंकि उनके पास वाणी नहीं है। जिनके पास वाणी नहीं है, ऐसी जाति वाले एकेंद्रिय को प्रवचन देने का अधिकार नहीं है। जिनके पास में वाणी नहीं है वे कैसे बोलेंगे? जाति का अर्थ एकेंद्रिय है, और उस एकेंद्रिय में भी परमात्मा को जो देखता है वही प्रवचन देने का अधिकारी है। करुणा करना, किसी को उत्तर देने मत जाना, भावना पाना, उस परमात्मा को भी परमात्मा दृष्टि प्रकट हो। क्योंकि हमें तो हमारा संसार, हमें तो हमारे परिभ्रमण से छुटकारा पाना है ना, इसलिए उनके साथ में कुछ भी कहे बिना बस। और जो खुद कहते हैं नीची जाति वाले को प्रवचन देने का अधिकार नहीं, उनसे पूछो ना तुम्हारी जाति कौन सी, तुम्हें पता है तुम्हारा बाप का बाप का बाप का बाप कौन सा कहाँ था? मैं ऐसे पाकिस्तान में ऐसे लोगों को मिला था जो खुद मुझे कहते थे कि बस अभी पांच सात पीढ़ी की ही बात है, पांच सात पीढ़ी से पहले तो कोई कहता है हमारे दादा के दादा ऐसे जैन थे, आज वे मुस्लिम हैं, नमाज पढ़ते हैं। मुस्लिम माने नीची जाति वाला, मगर उसके बाप के बाप के बाप तो ऊंची जाति। अचानक ही ऊंची जाति से नीची जाति कहां से पैदा हो गई, कैसे पैदा हो गई, कौन देखने गया? यहां दुनिया में जो भी दिखाई देता है वो सत्य नहीं है। ऊंची जाति नीची जाति कैसे पता चला?
माँ है, बाप है, कहाँ से कहाँ से कहाँ से? कार्तिकेय मुनि, उनका जन्म हुआ। माता पिता कौन थे? उनके नाना ही उनके पिता थे। पिता और पुत्री के बीच में रिश्ता हो गया। बेटी ने तो पिताजी को एक फूल दिया था, वात्सल्य का प्रतीक समझ करके पिता ने समझ लिया वासना के रूप में, और बेटी के साथ में वो संबंध बनाया और बेटे का जन्म हो गया। कैसा बेटा? पिता पुत्री के काम से पैदा होने वाला ये बेटा। मगर वह बेटा आगे बड़ा होकर के फिर जब उसे पता चला, जब उसने अपनी माँ से ये जाना, क्योंकि सभी मित्र, कार्तिकेय के सभी मित्र अपने नाना के वहां जाते थे, अपने नाना के वहां से सभी मित्रों को भेंट आती थी। कार्तिकेय ने अपनी माँ से पूछा कि मेरे नाना कुछ क्यों नहीं भेजते, या फिर मैं अपने नाना के वहां पर क्यों नहीं जाता। तब जाकर के कार्तिकेय की माँ ने बताया कि तुम्हारे जो नाना है, तुम्हारे जो पिता, वही तुम्हारे नाना है। और वही बेटा आगे जाकर के मुनि हुआ, वैराग्य आ गया, मुनि हुआ। फिर कार्तिकेय अनुप्रेक्षा उन्हें नहीं लिखनी चाहिए। माँ बाप कैसे थे, कैसा बाप था कि अपनी बेटी को भी न छोड़ा। ऐसे बाप के बेटे को प्रवचन देने का अधिकार नहीं है। अरे बाप के कर्म बाप के पास, बेटा उससे क्या करे? बेटा अपनी चैतन्य की मस्ती में है, कोई रिश्ता नहीं है। ऊपर उठो, चमड़े से ऊपर उठो। कब तक फंसे रहोगे उस कीचड़ में? और ऐसा वितराग चैतन्य परमात्मा का मार्ग पाकर के भी उन देह दृष्टि वाले परमात्माओं का भी निकट काल में निर्वाण हो, उनका भी मिथ्यात्व का कचरा छूट जाए, ऐसी भावना भाते हैं, ऐसी प्रार्थना करते हैं उन परमात्माओं के लिए भी।
अहो अहो श्री सद्गुरु करुणा सिंधु अपार, इस पामर पर प्रभु किया। अहो अहो उपकार, अहो अहो उपकार।
देह सहित जिनकी दशा वरते देहातीत, उन ज्ञानी के चरण में हो वंदन अगणित, हो वंदन अगणित, हो वंदन अगणित, हो वंदन अगणित।